राम राम, सत श्री अकाल सारे भाइयों ने भाई। आपके अपने YouTube channel Sukhbir Dhanda dairy farm में आप सब भाइयों का स्वागत है। जो भी भाई चैनल से नए जुड़े हैं, वीडियो को देख पा रहे हैं, वो भाई चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे घंटी का बटन भी दबा दें ताकि आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप सब भाइयों को मिलता रहे। और भाई अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। और जो भाई फेसबुक पेज के माध्यम से जुड़ना चाहते हैं, वो ढांडा मुर्रा फार्म के नाम से अपना फेसबुक पर पेज है, उसको भी लाइक करें, फॉलो करें और अगर वहाँ पर वीडियो पसंद आए तो शेयर ज़रूर करें भाई। और आज आप सब भाइयों को एक झोटी दिखा रहे हैं। भाई है अनिल जुगलान से, बहुत ही अच्छे पशुपालक हैं भाई। बहुत टॉप टॉप क्वालिटी की झोटियाँ भाइयों ने तैयार की हैं और सेल भी की हैं। उन्होंने घर पे कटियाँ भी तैयार कर कर के, अच्छी कट्टी तैयार करके वो ब्याने के बाद वो आगे अच्छे दामों में सेल की हैं भाई। क्यों? जो अच्छा पशुधन तैयार करेगा भाई वो अच्छे दामों में ही बेचेगा। शौक है भाइयों को अच्छा पशुधन रखने का, चाहे वो भैंस हो या बैल हो या खेती बाड़ी का, सब चीज़ों का शौक है। और जिस बंदे को शौक होगा वो अपने तरीके से ही पशुपालन करेगा या खेती बाड़ी, जिस जिस चीज़ का शौक होगा वो बहुत अच्छी चीज़ का ही करेगा शौक। तो अनिल भाई हैं गांव जुगलान से, इनके पास एक ये झोटी है। झोटी ने बच्चा दिया तीसरे ब्यांत भाई। वैसे तो बोलने को दूसरे ब्यांत में भी कोई दो राय नहीं, कोई नहीं कहेगा कि भाई ये दूसरे नहीं है। झोटी ने बच्चा दिया है तीसरे ब्यांत में और अभी दस दिन की ब्याई हुई है भाई। दस दिन की ब्याई को सोलह किलो दूध तो पक्का ही है, हो सकता सत्रह भी। और इसकी अगर दूसरे ब्यांत के पिछले ब्यांत में भाई दूध के बारे में जानकारी दें तो दूध इसने दूसरे ब्यांत में उन्नीस किलो दिया है। तो देखो अब की बार अगर दस दिन की ब्याई है और आज दूध सोलह किलो ही मान लो भाई, सत्रह को छोड़ दो, तो भाई उम्मीद तो ये कर सकते हैं कि भाई बाईस तेईस किलो दूध पे झोटी जाएगी। झोटी में क्वालिटी सारी है, छोटा सींग है, पतली चामी की है और थनों का गैप तो भाई वो क्या करें, एक बिलायत मार लो तो ऐसा इतना थनों का गैप है।
इसमें वीडियो में आप सब भाइयों को भैंस को पुसा के भी दिखाया जाएगा, इसकी चुआई भी दिखाई जाएगी, वो आप सब वीडियो को देखते रहे। तो झोटी की क्वालिटी अच्छी है, देखो जो सौ क्वालिटी वाला पशु हुआ है, उस तरह की ही लंबी गर्दन की, छोटे सींग की, पीठ पूड़े लंबे की, और बच्चा इसने कट्टा दिया हुआ है। और देखो भाई, जो भी भाई ले, मैं भाई का नंबर डाल दूंगा, वो भाई से संपर्क कर ले और दो टाइम तीन टाइम चुआई देख के अपना पसंद करके पशुधन को खरीदे। क्यों वीडियो डालना एक अपना माध्यम है, मैं बार बार हर एक वीडियो में कहता हूँ, उसका कारण यही रहता है, कल को कोई फ़ोन पे ही पशु खरीदता है, ये पशु नहीं कोई और भी है, कटड़ी है, कटड़ा है, भैंस है, जोटा है, कोई भी पशुधन खरीदता है, उसमें वीडियो डालने वाला एक माध्यम होता है यूट्यूब पर, और देखकर पशु खरीदना अपने को होता है। क्यों वो तो एक वीडियो डालेगा, जैसे ही देखो थनों का साइज कल्ला कल्ला है, थन भी सीधे हैं, एक थन में थोड़ा हा हल्का हा बैंड है, मामूली हा। और जो भी चीज़ें देखें आप वहाँ पे जाकर जांच परख कर भाई के घर पे दो टाइम तीन टाइम चुआई करके लें। देखो दस ग्यारह दिन का पशु जब इतना अडर बनाए हुए है दस दिन का, तो देखो ये बीस दिन की पच्चीस दिन की ब्याई होगी, अडर भी अच्छा खोलेगी और अडर पर नसें भी उभरी हुई हैं और सारी चीज़ें क्लियर दिखाई गई भाई, नीचे से ऊपर से कल्ले कल्ले थन है, ये नहीं भाई कोई जुड़मा थन है। और चुआई भी अच्छी है, वो आगे वीडियो में देखना आप भाई कैसी चुआई है। और थन दिखने में पहले भी बहुत सुंदर दिख रहा था और अब और भी पोसवा के बहुत सुंदर थन निकाल लिया जोटी ने। और इसमें भी कोई दो राय नहीं, वो पीछे मैं बता रहा था जैसे कि भाई आप इसको दूसरे भी बोल सकते हैं और बोलते भी हैं भाई व्यापारीकरण में। और इसकी चुआई आपको अभी आप सब भाइयों के सामने होगी। देखो एक क्लिप सी इस करके डाली जावा है, जिस भी भाई को पसंद हो वो आके दूध निकाल के देख सकता। बस ये कि तो ये ऐसी ट्रायल है कि भाई कोई छींट छर्रा पुसा ढीला ना हो, वो सब भाइयों के सामने आ जाए। ये देखें जो अगले थनों की धार मार के दिखाई जा रही है, क्यों सारा दूध तो निकाल के दिखाएं और फिर वो दो टाइम का तो अपने से भी नहीं निकलवा के दिखाया जाओ भाई, एक टाइम का भी निकलवा के दिखाएं तो भी बहुत लंबा सिस्टम हो जाए है। तो वैसे ये छोटी ट्रायल हो कि भाई छींट छर्रा नहीं है थनों में और चुआई मोटी है और पुसा पुसू अच्छा है। तो वीडियो में देखा भाई जोटी की चुआई अच्छी है, मोटी धारे हैं और पुसा भी टाइट है। ये देखिए जो भाई ने दूध बताया सोलह किलो, भाई सत्रह भी हो सकता है, फिर भी भाई सोलह किलो बोलना। आप जाकर देख लें भाई। आप सबको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। लास्ट तक वीडियो को देखने के लिए आप सब भाइयों का तहे दिल से धन्यवाद है जी।